हेलो बच्चों, कैसे हो? उम्मीद करते हैं सभी स्वस्थ होगे, मस्त होगे। आज हम क्लास -10th NCERT Ch-13 statistics की फर्स्ट एक्सरसाइज का फर्स्ट क्वेश्चन है। ये 13.1 है एक्सरसाइज, उसका फर्स्ट क्वेश्चन देखिए। एक्सरसाइज 13.1, एक्सरसाइज 13.1, इसका क्वेश्चन नंबर 1 है। A survey was conducted by a group of students of a part of their, their environment awareness program in which they collected the following data regarding the number of plants in 20 houses in a locality. Find the mean number of plants per house. तो यहाँ पे देखिए ये गिवन है, नंबर ऑफ प्लांट्स का एक टेबल डाटा है और उसका फ्रीक्वेंसी गिवन है। तो ये, ये अपन नोट कर लिया। अब हमें अर्थमेटिक मीन निकालना है, average, average plant per house find करना है। तो इसके लिए सिंपल तरीका है, इसमें मैं थ्री मेथड्स हैं। पहला डायरेक्ट मेथड देखिए आप, तो ये मेथड कौन सा है, डायरेक्ट मेथड। तो देखिए, तो पहला तो जो गिवन है ये हो गया, और नंबर ऑफ हाउसेस मतलब फ्रीक्वेंसी एफ आई। अब मिड वैल्यू होता है X one plus X two upon two, तो जीरो प्लस टू टू हो जाएगा, टू को टू से divide zero plus two upon two, तो two upon two one, six, two plus four six upon two three, ये थ्री आ गया। अब यहाँ हो जाएगा ten upon two five, one three five, ऐसे। अब देखिए सेवन नाइन इलेवन और थर्टीन, तो ये मिड वैल्यू निकाल ली। अब F I into X I देखिए, मल्टीप्लाई करेंगे, वन का वन में वन, टू थ्री या सिक्स, फाइव, फाइव सेवन या थर्टी फाइव, सिक्स नाइन या फिफ्टी फोर, और टू इलेवन या ट्वेंटी टू, ये थर्टी नाइन। यहाँ हम टू कॉलम्स, एक तो फ्रीक्वेंसी का सम हमें जरूरत पड़ेगी, तो सिग्मा एफ आई ये इनको प्लस करेंगे तो जाएगा ट्वेंटी, और F I into X I को प्लस करेंगे तो जाएगा वन सिक्सटी टू। देखिए तो यहाँ पे समेशन ऑफ एफ आई मान एफ आई मान फ्रीक्वेंसी का सम है ट्वेंटी, और sigma F I into X I ये वन सिक्सटी टू। अब एवरेज नंबर ऑफ प्लांट्स या अर्थमेटिक मीन, तो मीन X bar equal to sigma F I into X I upon sigma F I, ये फॉर्मूला लगा दिया। अब ये 162 डिवाइड बाई 20, तो देखो पहले 2 से डिवाइड करेंगे तो 10 आ जाएगा, ये 81। अब 10 को एट्टी, 81 से को 10 से डिवाइड करेंगे तो 8.1, तो अर्थमेटिक मीन कितना आ गया, 8.1 आ गया। और नंबर ऑफ, इसका मतलब है ये प्लांट्स आ गए इतना, एवरेज प्लांट पर हाउस, ये number of plants, number of plants ये अपने आ गए हैं। अब इन्होंने कहा था कि तीन मेथड में से आप कौन सा मेथड लगाया, क्यों लगाया। देखिए तो हमने कौन सा मेथड लगाया, we used direct method. Direct method कब लगाने में फ़ायदा रहता है अपन को, क्योंकि यहाँ पे numerical values of X and F I are small because F I और एक्स आई की वैल्यूज हैं वो छोटी हैं, because numerical values of F I and X I are small. जब एफ आई और एक्स आई की वैल्यू छोटी हो तो हमें डायरेक्ट मेथड लगाना चाहिए। तो ये आ गया। तो number of plants per house, average number of plants per house कितने आ गए, 8.1। Therefore average number of plants per house 8.1, ये आ गया। तो ये हमारा क्वेश्चन पहला।